विद्या अभीरा की बातों से रूही हुई जेलस। अरमान और अभीरा ने किया दादी सा के सामने वादा। स्टार प्लस का शो Yeh Rishta Kya Kehlata Hai कि आने वाले एपिसोड में हम सभी देखेंगे कि अरमान अभीरा से शादी करना चाहता है, लेकिन अभीरा अरमान से शादी नहीं करना चाहती है। वो चाहती है कि घर वालों की रजामंदी हो, सब एक साथ रहे। अरमान ये भी कहता है कि दादी सा कभी भी उनकी शादी के लिए नहीं मानेंगी। वेल अभीरा अरमान को लगातार समझाती है और विद्या अभीरा और अरमान के इस पूरे कॉन्वर्सेशन को सुन लेती है। अरमान के जाने के बाद विद्या अभीरा के पास आती है। विद्या कहती है कि अगर तुम चाहती तो तुम अरमान को उसके परिवार से दूर कर सकती थी, अगर तुम घर छोड़ दोगी तो वो भी घर छोड़ देगा, लेकिन तुमने ऐसा नहीं किया। विद्या अभीरा की तारीफ करते हुए कहती है कि तुम सेल्फिश नहीं हो, तुमने कभी भी अपने बारे में नहीं सोचा है। रूही ये सारी बातें सुन लेती है। विद्या अभीरा की तारीफ में एग्जैक्टली वही सारी चीज़ें बोलती है जिसके लिए रूही ने अभीरा को ताने मारे थे। रूही ने अभीरा से कहा था कि अभीरा सिर्फ अपने बारे में सोचती है और यहाँ पर विद्या बोल रही है कि अभीरा अपने बारे में सोचती ही नहीं है। इन सब के साथ ही दादी सा को अपने साथ घर लेकर जाने के लिए अभीरा और अरमान सबके सामने कहते हैं कि वो दोनों एक दूसरे से शादी नहीं करेंगे। अभीरा अरमान की इस बात से दादी सा घर लौटने को तो तैयार है, लेकिन वो साथ ये भी वार्निंग दे देती है कि वो अरमान अभीरा की शादी के लिए कभी भी तैयार नहीं होगी। आपको क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए और साथ ही टेलीविज़न से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।